हाई फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Windows Techsolutions. तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Shopify की वेबसाइट को एक डोमेन नेम के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, एक कस्टम डोमेन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये मेरा Shopify का अकाउंट है और मैंने इसके अंदर एक सैम्पल वेबसाइट बनाई है जो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ उसका इंटरफेस। तो ये मेरी एक सैम्पल वेबसाइट है जो मैंने Shopify के अंदर बनाया हुआ है और अभी मैं Shopify का जो फ्री डोमेन नेम होता है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ। आप लास्ट में देख सकते हैं लिखा हुआ है my shopify dot com। तो ये Shopify का फ्री डोमेन नेम है जो मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ। अब मैं एक कस्टम डोमेन जो है उसको कनेक्ट करूँगा Shopify की वेबसाइट के साथ। तो मैं इसको पहले कट करता हूँ और मैंने bigrock से एक डोमेन परचेज किया हुआ है और उस डोमेन को मैं कनेक्ट करूँगा Shopify के साथ। तो ये मेरा bigrock का पोर्टल है और ये वो डोमेन नेम है जिसको मैं कनेक्ट करूँगा Shopify के साथ, तवेशी जैम डॉट इन। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो इसके अंदर आपको सारे ऑप्शन मिल जाते हैं DNS रिकॉर्ड्स का। अगर आपको डोमेन फॉरवर्डिंग करनी है तो वो भी इसके अंदर ऑप्शन आपको अवेलेबल मिलता है। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपने Shopify का अकाउंट है, पेज है, उसको ओपन करना है, ठीक है। और आपने पहले होम पे क्लिक करना है, लेफ्ट साइड पे टॉप पे लिखा हुआ है होम, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको राइट साइड पे नीचे ऑप्शन मिल जाएगा ऐड अ कस्टम डोमेन, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपने क्लिक करना है व्यू डोमेन सेटिंग्स पे। उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा कनेक्ट एग्जिस्टेंट डोमेन, इस पर आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पे अब आपको अपना जो डोमेन नेम है वो एंटर करना है, जो कस्टम डोमेन है आपका। तो मैं इसको एक बार कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं एक बार। और उसके बाद डोमेन नेम एंटर करने के बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और उसके बाद आपने क्लिक करना है फॉलो सेटिंग इंस्ट्रक्शंस। उसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करेंगे और लेफ्ट साइड पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कनेक्ट मैनुअली, इस पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा बिफोर यू बिगिन, और आपने ये जो दो एंट्री है ना, दो रिकॉर्ड्स हैं ये, इनको आपने अपने DNS रिकॉर्ड्स के अंदर ऐड करना है। तो मैं दिखाता हूँ कि कैसे आप ऐड कर सकते हैं। तो पहले आपको जो पहला एड्रेस का आईपी है इसको आप क्लिक कर देंगे एक बार और इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद आपने अपना bigrock का पेज ओपन करना है और उसके बाद जो भी आपको डोमेन यूज़ करना है, डोमेन नेम, उसके अंदर जाके आपने DNS रिकॉर्ड्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको दो रिकॉर्ड ऐड करने हैं। जो पहला रिकॉर्ड है वो एक ए रिकॉर्ड है, तो आपने ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो फर्स्ट वाला कॉलम है यहाँ पे आप लिख देंगे एट द रेट और सेकंड वाले कॉलम में वो जो आईपी एड्रेस था उसको पेस्ट कर देंगे आप, ठीक है। ये वाला जो आईपी एड्रेस है इसको मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया और उसके बाद जो ये TTL है इसको आपने टू आवर्स पे सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद सेव रिकॉर्ड्स पे क्लिक कर देना है। रिकॉर्ड हमारा सक्सेसफुली सेव हो गया है। इस विंडो को कट करेंगे और अपने पेज को एक बार रिफ्रेश करेंगे, bigrock के पेज को। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट रिकॉर्ड है ये वाला एक CNAME रिकॉर्ड आपको ऐड करना है, तो उसके लिए जो डब्ल्यू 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 है इसको कॉपी कर लेता हूँ मैं एक बार। वापस BigRock पे जाना है, DNS रिकॉर्ड्स पे क्लिक करना है, उसके बाद एक CNAME रिकॉर्ड ऐड करना है, तो CNAME पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जो फर्स्ट वाला कॉलम है यहाँ पे वो डब्ल्यू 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 को पेस्ट कर देंगे और सेकंड वाले कॉलम में ये जो एड्रेस है इसको पूरा कॉपी करना है आपने, कॉपी करके इसको यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे, ठीक है। और जो TTL है इसको टू आवर्स पे सेलेक्ट करके सेव रिकॉर्ड्स पे क्लिक कर देंगे। रिकॉर्ड सेव हो गया सक्सेसफुली। इस विंडो को कट करेंगे, इस BigRock के पेज को एक बार रिफ्रेश कर देंगे। रिफ्रेश करना इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिफ्रेश करने से जो आपने रिकॉर्ड ऐड किए होते हैं वो अपडेट हो जाते हैं, ठीक है। रिकॉर्ड ऐड करने के बाद आपने इस टैब को आपने कट कर देना है। कट करने के बाद आपने Shopify के पेज पे जाना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई कनेक्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे। अगर ये एरर आता है तो कोई दिक्कत नहीं, आपने दो से पाँच मिनट का वेट करना है और उसके बाद फिर से आपने वेरीफाई कनेक्शन पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं जो मेरा डोमेन नेम है वो ऐड हो चुका है यहाँ पे तवेशी जैम डॉट इन। और कभी-कभी टाइम लगता है, आपको दो से पाँच मिनट का वेट करना पड़ता है और अगर आपको एरर आ रहा है तो आपने दो से पाँच मिनट का वेट करना है और उसके बाद फिर से उस ऑप्शन पे क्लिक करना है वेरीफाई कनेक्शन पे। इसके बाद इस विंडो को कट करेंगे। कट करने के बाद आपने होम पेज पे आना है। होम पेज पे आने के बाद आपने फिर से ऐड कस्टम डोमेन पे क्लिक करना है, व्यू डोमेन सेटिंग्स पे क्लिक करना है। इसको मैं विंडो को कट कर देता हूँ और यहाँ पे आप देखेंगे जो मेरा कस्टम डोमेन जो मैंने ऐड किया था अब वो मेरा प्राइमरी फॉर ऑनलाइन स्टोर बन चुका है। इस पर एक बार क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद एक बार व्यू करते हैं। अभी जो मेरा डोमेन नेम है वो लाइव नहीं हुआ है, ये तवेशी जैम डॉट कॉम अभी लाइव नहीं हुआ है और इस डोमेन नेम को लाइव होने में एक से दो घंटे का टाइम लग जाता है, तो इतना आपको वेट करना पड़ेगा। तो ये था इस वीडियो में। Thank you.